दोस्तों, क्या आप लोग जानते हो कि आप जो है paytm ऐप से जो भी पेमेंट करते हो उसकी डिटेल आपके paytm ऐप पे सेव हो जाती है एज ए beneficiary. तो उसको आप जो है देखोगे कैसे? अगर आपको beneficiary अकाउंट को delete करना है तो उसको delete कैसे करोगे, उसका कंप्लीट प्रोसेस आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो अगर आपको अपने paytm ऐप से अपने beneficiary अकाउंट को delete करना है तो उसके लिए आप एक काम करना, सबसे पहले अपने paytm ऐप को ओपन कर लेना। paytm ऐप को ओपन करने के बाद आप एक काम करना, पासबुक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। फिर आपके सामने आपका paytm का पासबुक ओपन हो जाएगा। फिर आपको सबसे ऊपर एक ऑप्शन मिल जाएगा यूपीआई सेटिंग का, यहाँ पे क्लिक करना। फिर आपके सामने पेमेंट सेटिंग ओपन हो जाएगी। फिर आप जो है सबसे नीचे चले आना, आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा मैनेज beneficiary का, यहाँ पे क्लिक करना। फिर यहाँ पे आपको आपके सारे beneficiary अकाउंट मिल जाएंगे जो भी आपके paytm ऐप पे सेव होंगे, सारे आपको यहाँ से मिल जाएंगे। आप यहाँ से चूज कर लेना कि आप कौन से beneficiary अकाउंट को अपने paytm ऐप से delete करना चाहते हो। उसी beneficiary अकाउंट के बगल में आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा थ्री डॉट का, यहाँ पे क्लिक करना। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा रिमूव beneficiary का, यहाँ पे क्लिक करना। उसके बाद यस पे क्लिक कर देना, तुरंत आपका वो वाला beneficiary अकाउंट आपके paytm ऐप से रिमूव हो जाएगा। आप लोग देख सकते हो रिमूव हो चुका है। तो गाइस ऐसे करके आप जो है बहुत ही आसानी से अपने paytm ऐप से अपने saved beneficiary अकाउंट को सक्सेसफुली रिमूव कर सकते हो। आई होप आप करना जान गए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज यार वीडियो को लाइक करना। ऐसे और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। साथ में अगर आप अर्निंग करना चाहते हो, पैसे कमाना चाहते हो तो आओ यार हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लो, लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जल्दी जाओ ज्वाइन कर लो पैसे कमाने के लिए।